Hello everyone, welcome back to Om classes. आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं हमारा same topic nutrition. Last class में हम न्यू-, हमने Nutrition का एक पार्ट देख लिया था, that was carbohydrate, और आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं सेम टॉपिक विथ proteins. ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, अ, जो फूड था वो कैसा था? ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक यानी जिसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? कार्बन। और यही हमने देखा था कि proteins भी कैसा फूड होता है? ऑर्गेनिक, यानी इसके अंदर क्या चीज़ प्रेजेंट होती है? कार्बन प्रेजेंट होता है। अब लास्ट क्लास में हमने देखा था कि कार्बोहाइड्रेट की जो बेसिक यूनिट होती है वो क्या थी? सैकराइड। वैसे ही proteins की एक बेसिक यूनिट होती है, बेसिक यूनिट। बेसिक यूनिट का मतलब स्मॉलेस्ट पार्टिकल। जैसे हमारी बॉडी में स्मॉलेस्ट पार्ट, स्मॉलेस्ट चीज़ क्या होती है? सेल। वैसे ही proteins का जो सबसे बेसिक मॉलिक्यूल होता है वो कौन होता है? Amino acid. अगर क्वेश्चन पूछा जाए proteins किससे बने होते हैं, तो proteins बने होते हैं अमीनो एसिड से। ठीक है, अब देखो यहाँ पे ये जो अमीनो एसिड है इसके नाम से ही सजेस्ट हो रहा है, अमीनो का मतलब इसके पास कौन सा ग्रुप है? अमीन ग्रुप है। और एसिड का मतलब इसके पास कोई ना कोई एसिड है, और वो कौन सी एसिड है? कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, मैं एक हल्का सा रफ डायग्राम बना देती हूँ किसका? अमीनो एसिड का। याद करो रहे तो आपकी मर्जी है करने की, और नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है इसकी। तो ये क्या होता है? एन एच टू, जो भी, जो कि किससे कनेक्टेड होता है? कार्बन से, और इसके पास एक और एसिड होती है जिसको बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। तो इस कंपाउंड के पास क्या है? अमीनो ग्रुप भी है और कार्बोक्सिलिक एसिड भी है। क्योंकि कार्बन की वैलेंसी चार होती है तो यहाँ पे अटैच होता है हाइड्रोजन। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज और रिपीटेडली पूछा हुआ क्वेश्चन, इसके बेस पे एक ग्रुप और अटैच, बेस यानी इसके एक पार्ट पे अटैच ग्रुप एक और होता है जिसको बोल देते हैं आर ग्रुप। ठीक है, अब देखो ये जो अमीनो एसिड है यहाँ पे ये सारा पार्ट जो कि ब्लैक से ब्लू में लिखा है वो सारा पार्ट हर एक अमीनो एसिड में कॉमन होता है, बट डिफरेंट होता है डिफरेंट डिफरेंट अमीनो एसिड में क्या चीज? आर। अगर मान लो यहाँ पे आप रख दो ए और दूसरे में आप रख दो बी, तो दोनों अलग-अलग टाइप के बन गए ना, यानी ए और बी। पहले यहाँ पे क्या था, इसके साथ ए अटैच था, आर ग्रुप की जगह पे ए था, और अब क्या हो गया है, बी आ गया। तो इस तरीके से सिर्फ ये वाला पार्ट चेंज होके आर वाला जो पार्ट होता है वो चेंज होके यहाँ पे क्या बना लेता है, different kind of amino acid. ठीक है, अब ये जो different type of amino acids होते हैं ये कितने होते हैं? देखो वैसे तो 200 प्लस होते हैं, बट एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमारी बॉडी में कितने different types of amino acid होते हैं। तो हमारी बॉडी में 20 different type of amino acid होते हैं, 20 different type of, type of amino acid. ये आपको ध्यान रखना है कि जो अमीनो एसिड होते हैं वो कितने होते हैं, 20। और एक चीज़ जो हम बाद में पढ़ेंगे अभी इसी के बाद, वो, अ, proteins कितने टाइप के होते हैं। तो proteins और इसके बाद जो डिफरेंस आएगा वो मैं आपको तभी बताऊंगी। ठीक है, तो यहाँ पे proteins की बेसिक यूनिट क्या हो गई, अमीनो एसिड। अब इसमें देखो, अगर मैं ये पूछूं कि ये जो proteins होते हैं इसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कंपोज्ड ऑफ, कंपोज्ड ऑफ किससे बने होते हैं, तो सबसे पहला आपको यहाँ पे दिख रहा है कि इसमें क्या प्रेजेंट होता है, नाइट्रोजन। दूसरा इसके पास क्या है, दूसरे इसके पास है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के अलावा इसके पास क्या है, कार्बन। कार्बन के अलावा इसके पास क्या है, कार्बन तो हो गया ऑक्सीजन, हाँ ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन हाइड्रोजन पहले ही हो चुका है। अब इसके अलावा यहाँ पे आर ग्रुप में एक एलिमेंट और प्रेजेंट होता है और वो कौन सा एलिमेंट होता है, सल्फर। तो जो proteins होते हैं उसमें क्या-क्या प्रेजेंट, कौन-कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, nitrogen, hydrogen, carbon, oxygen and sulphur. बहुत बार पूछा जाता है कि इसमें से कौन सा एलिमेंट नाइट्रोजनस होता है, यानी जिसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। तो नाइट्रोजन किसमें प्रेजेंट होता है, proteins में नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है ये जो proteins होते हैं ये एक टाइप ऑफ फूड होता है, क्या ये फूड हमें एनर्जी देता है? तो यस, ये हमें एनर्जी देता है। जैसे कौन दे रहा था, carbohydrates. तो proteins भी हमें क्या देते हैं, proteins हमें एनर्जी देते हैं। कितनी एनर्जी देते हैं? तो proteins हमें एनर्जी देते हैं 5.6 किलो कैलोरीज, किलो कैलोरीज पर ग्राम। यानी अगर आप एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट सॉरी प्रोटीन खाओगे तो आपको कितनी एनर्जी देगा, तो ये आपको एनर्जी देगा 5.6 किलो कैलोरीज एनर्जी देगा। ठीक है, अब क्या इस प्रोटीन का काम सिर्फ एनर्जी देना होता है या फिर और कुछ काम भी होता है? तो इसका मेन काम होता है हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर को, ढांचे को बनाने में हेल्प करना। यानी इसको हम बोलते हैं, proteins को क्या बुलाते हैं, building blocks, of body. Building blocks का मतलब क्या होता है कि देखो, कोई जैसे जिम जाते हैं, बॉडी बिल्डर होते हैं, वो क्या करते हैं, वो बहुत सारा प्रोटीन पाउडर खाते हैं। अब प्रोटीन पाउडर खाने का कारण क्या होता है, क्योंकि प्रोटीन पाउडर, वो जिम किस लिए जाते हैं, बॉडी बनाने के लिए। और बॉडी किससे बनती है, तो बॉडी के बिल्डिंग ब्लॉक्स कौन होते हैं, proteins. तो उसकी वजह से वो क्या करते हैं, वो प्रोटीन पाउडर्स भी खाते हैं ताकि उनकी बॉडी और स्ट्रॉन्ग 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 बने। ठीक है, तो ये क्या होते हैं, ये बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। दूसरा, ये एनर्जी भी देते हैं। कितनी एनर्जी देते हैं, तो ये 5.6 किलो कैलोरीज एनर्जी देते हैं। ठीक है, ये चीज़ समझ आई कि proteins की जो बेसिक यूनिट होती है वो होती है अमीनो एसिड। अमीनो एसिड ये इंपॉर्टेंटली लिखना है ना, हमारी बॉडी में कितने टाइप के होते हैं, 20 different, different types of amino acid. ये हमें एनर्जी देता है और यही क्या होता है, हमारी बॉडी में बिल्डिंग ब्लॉक्स जैसे काम करता है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे सबसे छोटी यूनिट क्या होती है, अमीनो एसिड, और इस अमीनो एसिड को मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर रही हूँ। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास एक अमीनो एसिड, ये है हमारे पास दूसरा अमीनो एसिड। अब ये दोनों अमीनो एसिड एक दूसरे से ज्वाइन हो जाती हैं। जब ये ज्वाइंट हो जाती हैं तो इस बॉन्ड को हम क्या नाम देते हैं, तो इस बॉन्ड को हम नाम देते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। रिपीटेडली पूछा हुआ क्वेश्चन है कि दो अमीनो एसिड्स या फिर proteins में कैसा बॉन्ड होता है, तो proteins में कैसा बॉन्ड होता है, पेप्टाइड बॉन्ड। जबकि हमने carbohydrates पढ़ा था तो carbohydrates में कैसा बॉन्ड था, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। ठीक है, अब इसी तरीके से अगर आपको मल्टीपल यूनिट्स जोड़नी है तो ऐसे। अच्छा सुनो, देखो यहाँ पे एक बार का क्वेश्चन पूछा हुआ है कि दो अमीनो एसिड्स के बीच में कितने पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं, तो दो अमीनो एसिड्स के बीच में सिर्फ एक पेप्टाइड बॉन्ड होता है। तीन अमीनो एसिड्स के बीच में कितने पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं, तो तीन अमीनो एसिड के बीच में दो पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं। बाकी आपको समझ आ ही जाएगा। ठीक है, तो ये अमीनो एसिड्स के बीच में या फिर proteins के बीच में जो बॉन्ड बनता है वो कौन सा बॉन्ड होता है, पेप्टाइड बॉन्ड। अब हम जिस तरीके से ये वाला पार्ट मैं आपको कंपेयर करके पढ़ा रही हूँ जिस तरीके से हमने carbohydrates पढ़ा था, तो carbohydrates में हमने पढ़ा था मोनोसैक्राइड, जो कि सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट थी किसकी, carbohydrates की। अब अगर हम यहाँ पे स्मॉलेस्ट यूनिट पढ़ें तो यहाँ पे स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी होती है, अमीनो एसिड। ठीक है, इसके बाद अगर carbohydrates में दो, अ, मोनोसैक्राइड मिल जाते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, डाइसैक्राइड।
और अगर यहाँ पे दो अमीनो एसिड मिल जाते हैं तो हम इसको क्या बोल देते हैं, इसको बोलते हैं डाईपेप्टाइड। डाई अमीनो एसिड नहीं बोलते, डाईपेप्टाइड, यानी दो पेप्टाइड्स के अंदर जो अमीनो एसिड हैं वो कितने हैं, दो, दो, तो उसको हम क्या बोलेंगे, डाईपेप्टाइड। ठीक है, अगर हम मान लो carbohydrates में पढ़ रहे थे तो वो क्या पढ़ रहे थे, हम पढ़ रहे थे ओलिगोसैक्राइड। ओलिगोसैक्राइड में कितनी यूनिट्स देख रहे थे, तो थ्री टू सेवन यूनिट्स जो होती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ओलिगोसैक्राइड। वैसे यहाँ पे जो यूनिट्स होती हैं उसको हम बोलते हैं पेप्टोन्स, ये आपको ध्यान रखना है, पेप्टोन्स। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे क्या बोल रहे थे, इसमें पॉलीसैक्राइड और पेप्टोन्स के बाद और भी जितनी लंबी चेन होगी उसको हम क्या बुलाएंगे, उसको हम बुलाएंगे proteins. तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। अमीनो एसिड सबसे बेसिक यूनिट, उसके बाद डाइपेप्टाइड, फिर पेप्टोन्स एंड proteins. ये किसके पार्ट होते हैं, सारे सारे प्रोटीन के पार्ट होते हैं, यानी सबसे smallest unit is amino acid, उसके बाद डाइपेप्टाइड, पेप्टोन्स एंड proteins. ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट is कि टाइप ऑफ proteins क्या होते हैं। हम पहले टाइप्स ऑफ प्रोटीन देखेंगे, फिर उसके बाद उसके फंक्शंस देखेंगे। तो यहाँ पे टाइप ऑफ प्रोटीन, तो जो प्रोटीन होते हैं उसको हम ब्रॉडली क्लासिफाई करते हैं उसके स्ट्रक्चर के हिसाब से। तो वो कैसे होते हैं, प्राइमरी proteins भी होते हैं, primary proteins, secondary proteins, tertiary proteins और उसके बाद क्वाटरनरी proteins. ये चार टाइप के proteins हम देखते हैं बेस्ड ऑन इट्स स्ट्रक्चर। ठीक है, अब हम्म तो जो प्राइमरी proteins होते हैं वो देखो क्या होते हैं कि एक ये हमारे पास कोई सेल है, ठीक है, जब हम खाना खाते हैं तो खाना डाइजेस्ट हो गया, खाना खाते हैं उसमें क्या करते हैं हम, proteins खाते हैं। अब ये proteins जब डाइजेस्ट हो जाते हैं तो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? अमीनो एसिड में। और ये अमीनो एसिड कहाँ पे चले जाता है? ब्लड में। और ब्लड से फिर कहाँ पे जाता है? तो ब्लड से जाता है किसी भी सेल के अंदर। और जब ये सेल के अंदर जाता है तो ये सेल एक अमीनो एसिड, दो अमीनो एसिड इस तरीके से proteins बना लेती है। तो ये जो सबसे पहला प्रोटीन बनता है इसको हम बोलते हैं प्राइमरी प्रोटीन। और यहाँ पे आपको जो ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है कि प्राइमरी proteins होते हैं वो कैसे होते हैं। तो प्राइमरी proteins होते हैं नॉन फंक्शनल। क्वेश्चन पूछा जाता है, प्राइमरी proteins होते हैं वो कैसे होते हैं? नॉन फंक्शनल, यानी उसका कोई काम नहीं होता। ठीक है, अब ये सपोज मान लीजिए ये वाला एक प्रोटीन है जिसको मैं ऐसे लिख रही हूँ, ये एक प्राइमरी प्रोटीन है, ये दूसरा प्राइमरी प्रोटीन है। ये किससे ज्वाइंट हो जाते हैं? ये कोई बॉन्ड से ज्वाइंट हो जाते हैं। जब ये बॉन्ड से ज्वाइंट हो जाते हैं तो प्राइमरी प्राइमरी ये क्या बना लेता है? ये बना लेता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर। अब ये जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होते हैं इसका काम क्या होता है? तो ये स्ट्रक्चरल proteins होते हैं, यानी ये बॉडी के स्ट्रक्चर बनाने में काम आते हैं। अब ऐसे कौन से proteins होते हैं जो सेकेंडरी होते हैं और जो सॉरी जो स्ट्रक्चर बनाने में हेल्प करते हैं? तो ऐसे होते हैं केराटिन प्रोटीन। हमारे बालों के अंदर जो प्रोटीन होता है वो कौन सा प्रोटीन होता है? केराटिन। अब बहुत सारे ब-, लोगों के ऐसे बाल होते हैं थोड़े कर्ली जैसे, कर्ली, और कुछ लोगों के आ, मतलब किसी के स्ट्रेट होते हैं, किसी के कर्ली होते हैं। तो कर्ली बाल किसके होते हैं? जिसके अं-, बालों के अंदर क्या होगा? केराटिन की कमी होगी। और अगर केराटिन की कमी है तो वो पर्टिकुलर स्ट्रेट स्ट्रक्चर नहीं दे पाता है। ठीक है, तो ये केराटिन क्या करता है? स्ट्रक्चर बनाता है। ऐसे ही एक सिल्क प्रोटीन होता है, और ये हम सबको पता है कि जो सिल्क प्रोटीन होता है वो कहाँ पे मिलता है? वो सिल्क वॉर्म में मिलता है। तो ये जो सिल्क वॉर्म होता है, ये सपोज मान लीजिए ये है सिल्क वॉर्म, ये अपने चारों तरफ क्या कर लेता है? एक कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है। और ये जो कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर बनता है ये किससे बनता है? तो ये बनता है सिल्क प्रोटीन से। तो बेसिकली ये जो सिल्क वॉर्म हो, हो है ये क्या कर रहा है? अपने चारों तरफ खुद को कवर करने के लिए एक स्ट्रक्चर बना रहा है। और वो स्ट्रक्चर कैसा होता है? सेकेंडरी प्रोटीन का। और इसको ये कौन सा प्रोटीन होता है? सिल्क प्रोटीन। ठीक है, इसी तरीके से जो टर्शरी proteins होते हैं वो तीन आ, प्राइमरी प्रोटीन से मिलके बने होते हैं। और इसका काम क्या होता है? तो टर्शरी proteins का काम होता है एंजाइम के जैसे एक्ट करना, यानी एक्ट एज एंजाइम। इसका मतलब क्या है? एंजाइम। बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि enzymes are made up of fat, carbohydrate या फिर vitamins या फिर proteins. तो एंजाइम्स होते हैं वो टर्शरी proteins होते हैं। तो बेसिकली एंजाइम्स किससे बने होंगे? तो एंजाइम्स वेरी ऑब्वियस किससे? प्रोटीन से बने होते हैं। ठीक है, तो primary protein non functional, secondary protein क्या करता है? स्ट्रक्चर बनाने में हेल्प करता है। और टर्शरी प्रोटीन क्या करता है? एंजाइम के जैसे काम करता है। और क्वाटरनरी प्रोटीन वो कौन होता है? तो क्वाटरनरी प्रोटीन होता है जैसे कि हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर कैसे होता है? इस तरीके से। ठीक है, तो ये जो हीमोग्लोबिन होता है ये किसके काम, किसके आ, काम आता है? तो ये होता है ब्लड ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन। तो ब्लड ट्रांसपोर्टेशन के काम कौन सा प्रोटीन आता है? तो हीमोग्लोबिन। अब क्वाटरनरी प्रोटीन में एक और एग्जाम्पल है जो कि हम बोलते हैं इंसुलिन। इंसुलिन जो हार्मोन होता है वो क्या होता है? वो क्वाटरनरी प्रोटीन होता है। सेम इसी तरीके का लगभग स्ट्रक्चर होता है जैसा कि हीमोग्लोबिन में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये हमें समझ आ गया प्राइमरी स्ट्रक्चर। इसमें आपको ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। प्राइमरी स्ट्रक्चर होते हैं नॉन फंक्शनल होते हैं, सेकेंडरी होते हैं वो स्ट्रक्चरल होते हैं, टर्शरी होते हैं वो एंजाइम्स के जैसे एक्ट करते हैं। इसीलिए सारे के सारे एंजाइम्स होते हैं वो किससे बने होते हैं? प्रोटीन से। और ये रिपीटेडली पूछा हुआ क्वेश्चन है कि एंजाइम्स किससे बने होते हैं, तो एंजाइम्स प्रोटीन से बने होते हैं। लास्ट क्वाटरनरी, क्वाटरनरी जैसे कि हीमोग्लोबिन एंड इंसुलिन, जो कि कैसा काम करते हैं? ब्लड करता है हीमोग्लोबिन, ब्लड के ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि ये जो proteins होते हैं ये क्या-क्या काम कर लेते हैं, इसके फंक्शंस, फंक्शंस ऑफ proteins. ठीक है, अब देखो सबसे पहला हमने यही देख लिया था कि जो स्ट्रक्चर बनाने में हेल्प करते हैं तो वो कौन से होते हैं? तो वो होते हैं सेकेंडरी proteins. और सेकेंडरी proteins में कौन-कौन आता है? तो सेकेंडरी proteins में होता है केराटिन, जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं। इसके अलावा इसमें होता है इलास्टिन, और इलास्टिन के अलावा कौन होता है? तो इलास्टिन के अलावा होता है कोलेजन। ठीक है, देखो ये सिर्फ हमारी बात हो रही है, हम हमारे अंदर कौन-कौन से proteins होते हैं, तो हम जो कैसा काम करते हैं, स्ट्रक्चर बनाने का काम करते हैं। तो केराटिन, इलास्टिन एंड कोलेजन। अब ये जो कोलेजन प्रोटीन होता है, इसके लिए इंपॉर्टेंटली लिखना है कि हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है वो कौन सा होता है? तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन कौन सा होता है? Collagen. Highest amount of protein, हमारी बॉडी की बात हो रही है, तो हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा प्रोटीन कौन सा होता है? कोलेजन। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे और क्या काम होता है? तो सेकंड काम होता है वो होता है ये कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्टाइल, कॉन्ट्रैक्टाइल proteins होते हैं। कॉन्ट्रैक्टाइल का मतलब क्या होता है कि अगर मैं हाथ ऐसे ऊपर कर रही हूँ तो मसल्स क्या हो जाती है? कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। ठीक है, या फिर हमारा जो हार्ट होता है, हमें पता है कि वो क्या करता रहता है, ऐसे पंप करता है। तो पंप कैसे करता है? जब वो क्या होगा, वो कॉन्ट्रैक्ट होगा। जब हम चलते हैं तो पैर की मसल्स क्या हो जाती है? कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। तो ये किसकी वजह से होता है? कॉन्ट्रैक्शन किसकी वजह से होता है? तो कॉन्ट्रैक्शन होता है एक प्रोटीन की वजह से, दो प्रोटीन की वजह से। वो कौन-कौन से प्रोटीन होते हैं? एक होता है एक्टिन और दूसरा होता है मायोसिन। ये दोनों प्रोटीन की वजह से क्या होता है? Contraction relaxation, contraction relaxation. तो ऑब्वियसली ये जो प्रोटीन होगा ये कहाँ पे पाया जाएगा? तो ये पाया जाएगा हमारी मसल्स में। तो ये दोनों proteins कहाँ पे होंगे? हमारी मसल्स में प्रेजेंट होंगे। ठीक है, अब प्रोटीन और भी काम करता है, तो कौन सा काम करता है? तो प्रोटीन करता है ट्रांसपोर्टेशन का काम। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन में जस्ट दो मिनट पहले देखा था, ट्रांसपोर्टेशन किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का, ऑक्सीजन का। ये कौन सा प्रोटीन करता है? तो ये करता है हमारी बॉडी में एक प्रोटीन होता है जो कि कौन सा होता है? हीमोग्लोबिन। ये किसका काम करता है? ट्रांसपोर्टेशन का। इसके अलावा जो proteins होते हैं वो हम पहले भी देख चुके हैं कि वो क्या करते हैं, बॉडी बिल्डिंग का काम करते हैं, हमारी बॉडी के लिए को बिल्ड करने का काम करते हैं। कौन करते हैं? तो ये करते हैं हमारे proteins. ठीक है, अब क्या हमारी बॉडी में प्रोटीन स्टोर हो सकते हैं? हो सकते हैं कि नहीं हो सकते? तो हमारी बॉडी में प्रोटीन स्टोर नहीं हो सकते, बट हमारी बॉडी में जितने proteins होते हैं उसके से कुछ proteins हमें बाहर से लेने पड़ते हैं एज अ डाइट, और दूसरे कुछ proteins होते हैं जो कि हमारी बॉडी खुद ब खुद बना लेती है। ठीक है, तो वैसे हमारी बॉडी में कितने टाइप के proteins होते हैं जो मेन रिक्वायरमेंट होती है? तो 22 टाइप्स। अब देखो, मैंने आपको पहले बोला बताया था कि ये चीज़ मैं बाद में कंपेयर करके बताऊंगी आपको। वो ये है कि यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ये कितने हैं, 22 टाइप ऑफ प्रोटीन। बट थोड़ी देर जब पहले जब हमें हमारे पास किसकी बात आ रही थी, अमीनो एसिड्स की बात आ रही थी, तो हम कितने टाइप के अमीनो एसिड बता रहे थे? तो 20 टाइप ऑफ अमीनो एसिड। दोनों अलग-अलग चीज़ है कि अगर क्वेश्चन अमीनो एसिड्स पूछा जाए तो अमीनो एसिड कितने टाइप के होते हैं, 20 टाइप के। अगर proteins पूछे जाएं कि कितने टाइप ऑफ प्रोटीन होते हैं तो 22 टाइप ऑफ प्रोटीन होते हैं। दोनों देखो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है। ये अमीनो एसिड से क्या बना होता है, प्रोटीन, और प्रोटीन, अ, के अंदर क्या होते हैं, अमीनो एसिड। बट यहाँ पे आपको टर्म पे ध्यान देना, अगर अमीनो एसिड पूछा जाता है तो 20 अमीनो एसिड और proteins पूछे जाते हैं तो 22 proteins. ठीक है, ये जो 22 proteins होते हैं इसमें से 12 proteins तो ऐसे होते हैं जो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज होते हैं। तो 12 प्रोटीन कैसे होते हैं, synthesised in our body, in our body, या फिर हमारी बॉडी उसको खुद ब खुद सिंथेसाइज कर लेती है। बट बाकी के जो 10 proteins होते हैं वो कैसे आते हैं, वो हमारी, हमें हमारी डाइट के साथ लेने पड़ते हैं। ठीक है, हम यहाँ पे पढ़ेंगे twen-, 12 types of synth-, uh, body synthesizing proteins, जो हमारी बॉडी proteins को सिंथेसाइज करती है वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ऐसे proteins देखेंगे जो कि कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, हमारे ब्लड में। तो हमारे ब्लड में जो प्रोटीन होते हैं वो कौन से प्रोटीन होते हैं, ग्लोबिन, जिसको हम बार-बार पढ़ रहे हैं, हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन क्या होता है, एक प्रोटीन, और उसके अंदर कौन सा प्रोटीन होता है, तो उसके अंदर ग्लोबिन प्रेजेंट होता है। मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख लेती हूँ कि ये हीमोग्लोबिन का प्रोटीन है। ठीक है, उसके बाद कौन होता है, तो उसके बाद होता है ग्लोब्यूलिन।
ठीक है, इसके अलावा कौन प्रो, देखो ये सारे के सारे क्या हैं, ब्लड के अंदर जो प्रोटीन रहते हैं, यानी हर जगह पे फ्लो होते रहते हैं, वो वाले proteins हैं। बनते कौन, बनाता कौन है, तो हमारी बॉडी खुद ब खुद बना लेती है। और कौन से होते हैं, तो और होते हैं थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन। देखो ये दोनों एक जैसे ही हैं, बट हम इसको दो ही काउंट करेंगे। प्रोथ्रोम्बिन का मतलब क्या होता है, ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है, और थ्रोम्बिन क्या होता है, थ्रोम्बिन होता है एक्टिव फॉर्म में। ठीक है, इसके अलावा ब्लड में कौन सा प्रोटीन होता है, तो इसके, इनके अलावा ब्लड में प्रोटीन होता है फिब्रिनोजन, फिब्रिनोजन। और कौन सा होता है, और होता है फिब्रिन। ठीक है, ये देखो ये इसमें भी वही है, ये इनएक्टिव होता है और ये एक्टिव होता है। जब ये इनएक्टिव वाला फिब्रिनोजन है, जब ये एक्टिव होता है तो यही किस में कन्वर्ट हो जाता है, फिब्रिन में कन्वर्ट हो जाता है, बट हम इसको दो ही कंसिडर करेंगे। ठीक, नेक्स्ट जो प्रोटीन होता है हमारी बॉडी में वो होता है हिपैरिन। हिपैरिन के साथ लिख लीजिए, हिपैरिन एक प्रोटीन होता है और ये क्या करता है, ये क्या, क्या होता है, एंटीकोएगुलेंट होता है। एंटीकोएगुलेंट का मतलब, तो एंटीकोएगुलेंट का मतलब होता है कि हमारे ब्लड को जमने नहीं देता। ठीक है, तो ये कौन सा प्रोटीन होता है, तो ये होता है हिपैरिन। ठीक है, इसके अलावा जो हमारी बॉडी बनाती है ये तो कौन से हैं, जो ब्लड में रहते हैं, कौन कौन से, globulin, globin, thrombin, prothrombin, fibrinogen, fibrin and heparin. ठीक है, कितने हो गए, सात। इसके अलावा जो हमारी बॉडी ही सिंथेसाइज करती है और जो कहाँ पे होते हैं, मसल्स में प्रेजेंट होते हैं, वो कौन से होते हैं, जिसको हम देख चुके हैं, एक्टिन और दूसरा मायोसिन। हमारी बॉडी खुद ही बनाती है और कौन कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, मसल्स में। ठीक है, एक और प्रोटीन होता है जो हमारी बॉडी खुद ही बनाती है और वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, हमारी बोन्स में। ये हम स्केलेटन सिस्टम में भी देख चुके हैं। और ये कौन सा प्रोटीन होता है, तो ये होता है ओसिन प्रोटीन। ठीक है, इसके अलावा जो प्रोटीन होता है वो होता है, कितने हो गए, तीन और दस, एक प्रोटीन और होता है, हाँ, तो सिंपल सा कोलेजन। कोलेजन जो प्रोटीन होता है वो भी हमारी बॉडी ही बनाती है और वो भी कहाँ पे होता है, मसल्स में होता है कोलेजन।
ठीक है, तो ये कितने हो गए, चार और पाँच छः सात और ये यहाँ पे चार। ठीक है, तो यहाँ पे ये बारह प्रोटीन है जो हमारी बॉडी खुद ब खुद सिंथेसाइज करती है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, हमने बोला था कि क्या हमारी बॉडी proteins को स्टोर कर सकती है। ये यहाँ पे जब जब इनको जितने की ज़रूरत होती है वो सिंथेसाइज करते जाती है और उसको यूज़ करते जाती है। बट अगर मान लो आप ऐसा सोच रहे हो कि आ, मैं आज बहुत ज़्यादा प्रोटीन खा लेता हूँ और कल रहने देता हूँ, तो क्या उस proteins को जो आप बहुत ज़्यादा खा रहे हो हमारी बॉडी उसको स्टोर करके रखेगी? नहीं, हमारी बॉडी proteins को स्टोर नहीं करती है। अगर आप बहुत ज़्यादा proteins खाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो वो प्रोटीन ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज़ लिख लीजिए कि proteins cannot be stored, cannot be stored. अगर एक्स्ट्रा है, जितने की रिक्वायरमेंट है वो है, तो वो नॉर्मल काम करता रहेगा, बट अगर आप एक्स्ट्रा proteins खा रहे हो तो वो स्टोर नहीं करती है हमारी बॉडी। अगर एक्स्ट्रा खाओगे तो एक्स्ट्रा प्रोटीन क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा प्रोटीन वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, कन्वर्ट हो जाएगा ग्लूकोज में। ठीक है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना। अब मान लो कि ये तो आपने एक्स्ट्रा खा लिया, तो एक्स्ट्रा खाया तो वो स्टोर तो होता नहीं है, बट एक्स्ट्रा खाया वो कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। बट अगर आप कम खा रहे हो, ठीक है, तो कम खाते हो तो इसकी वजह से ऑब्वियसली कोई ना कोई बीमारी आएगी। कोई भी चीज़ अगर हम कम ले रहे हैं, कम मात्रा में ले रहे हैं, तो इसकी वजह से लैक ऑफ प्रोटीन, तो लैक ऑफ प्रोटीन की वजह से एक बीमारी आ जाती है जिसको हम बोलते हैं क्वैशियोरकोर। क्वैशियोरकोर होता है, उसमें देखो आप खाना तो खा रहे हो बट उसमें क्या चीज़ की कमी है, तो उसके अंदर कमी है किसकी, प्रोटीन की। खाना खाने में कमी नहीं है बट खाने के अंदर किस चीज़ की कमी है, प्रोटीन की। यानी खाने के अंदर carbohydrates, fats आप बहुत सारा ले रहे हो, ठीक है, बट क्या नहीं ले रहे हो, प्रोटीन नहीं ले रहे हो। अगर प्रोटीन नहीं ले रहे हो तो हमने देखा कि जब हमारी बॉडी बनती है तो उसके लिए क्या चीज़ चाहिए होती है, प्रोटीन। बट प्रोटीन तो आप खा नहीं रहे हो तो मसल्स नहीं बनेगी, क्योंकि मसल्स में क्या बहुत ज़्यादा क्या होता है, प्रोटीन। कौन सा, कोलाजन हो गया, एक्टिन हो गया, मायोसिन हो गया, इलास्टिन हो गया, ठीक है। तो अगर आप नहीं खा रहे हो तो इस केस में क्या हो जाएगा, आपके हाथ पैर पतले हो जाएंगे, यानी लेग्स, हैंड्स ये क्या हो जाएंगे, थिन।
किसकी कमी है? यहाँ पे प्रोटीन की कमी। बट सफिशिएंट, इस कंडीशन में क्या होती है? बट सफिशिएंट एनर्जी, एनर्जी यानी किससे? carbohydrates. अब मैं यहाँ पे लिख देती हूँ carbohydrates ताकि आपको क्लियरली समझ आ जाए। तो यहाँ पे क्या है? Lack of protein but sufficient carbohydrates. Carbohydrates जाते हैं वो क्या करेंगे? आपको बॉडी को एनर्जी देंगे। अब एनर्जी देंगे तो इस कंडीशन में आपका पेट फूल जाता है, यानी यहाँ पे स्टमक क्या हो जाता है? स्वेल हो जाता है, ठीक है। बट आपके हाथ पैर क्या हो जाते हैं? आपके हाथ पैर पतले पतले हो जाते हैं। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि वॉशियर में किस चीज़ की कम-, क्वाशियोरकोर में किस चीज़ की कमी होती है? तो proteins की कमी होती है, बट सफिशिएंट अमाउंट ऑफ क्या होते हैं? carbohydrates होते हैं, यानी इनको खाना मिल रहा है। अब इसी से रिलेटेड एक बीमारी और होती है प्रोटीन से, और वो कौन सी होती है? वो होती है मरास्मस। ये दो बीमारी हमें यहाँ पे प्रोटीन से रिलेटेड पढ़नी है, क्वाशियोरकोर और दूसरी मरास्मस। अब मरास्मस में किस चीज़ की कमी होती है, proteins की या carbohydrates की? तो मरास्मस में दोनों की, प्रोटीन भी कमी होती है और carbohydrates की भी कमी होती है। carbohydrates लैक बोथ, दोनों की कमी होती है, proteins और carbohydrates. यानी बेसिकली इनको खाना ही नहीं मिल रहा है। जिन लोगों को खाना नहीं मिलता उनके अंदर ये मरास्मस हो जाती है। बट यहाँ पे खाना तो मिल रहा है बट उसके अंदर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ प्रोटीन नहीं होते, ठीक है। ये दो, अ, डिसीजेस पढ़नी है रिलेटेड टू प्रोटीन। यहाँ पे आज हमने कंप्लीट कर लिया है अभी प्रोटीन। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे fats. Thank you.